आज हम इस वीडियो के जरिए भुट्टे के बाल यानी कि corn silk के बारे में बताने जा रहे हैं, जो किडनी के लिए बहुत फायदेमंद है। आप लोगों ने बरसात के मौसम में भुट्टे का स्वाद तो जरूर चखा होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं भुट्टा जितना खाने में टेस्टी होता है उतने ही इसके बाल, जिन्हें corn silk कहा जाता है, आपकी सेहत के लिए फायदेमंद है। Corn silk का उपयोग प्राकृतिक दवा के रूप में सदियों से किया जा रहा है। इसके साथ ही कुछ research में ये दावा किया जा चुका है कि corn silk किडनी संबंधित बीमारियों को ठीक करने में काफी कारगर है। तो चलिए जानते हैं कैसे ये किडनी के लिए फायदेमंद हो सकता है। सबसे पहले तो ये हाई ब्लड प्रेशर को कम करता है। ये तो हम सब जानते हैं कि बीपी बढ़ने से किडनी की समस्या पैदा होने लगती है, लेकिन अगर हम बीपी को ही कंट्रोल में कर दें तो इससे किडनी की बीमारी ही नहीं होगी। दरअसल अगर आप इसकी चाय पीते हैं तो खून में मौजूद सोडियम और बाकी के एलिमेंट्स यानी जिन वजह से बीपी हाई हुआ है उसे यूरिन के जरिए ये बाहर निकाल देता है, जिससे बीपी कंट्रोल में आ जाता है। इसका दूसरा फायदा ये है कि ये डायबिटीज को कंट्रोल में रखता है। अगर किसी व्यक्ति को डायबिटीज है तो उसे किडनी का पेशेंट बनते देर नहीं लगती। और डायबिटीज एक ऐसी बीमारी है जिसे खत्म तो नहीं किया जा सकता, लेकिन खान पान में कुछ विशेष ध्यान देने पर इसे कंट्रोल में रखा जा सकता है। तो वहीं अगर आप भुट्टे के रेशों की चाय पीते हैं तो डायबिटीज को कंट्रोल में रखा जा सकता है, साथ ही इंसुलिन को ये एक्टिव करने में काफी मदद देता है। Corn silk की चाय पीने से किडनी की सफाई होती है, जिससे किडनी में मौजूद खराब तत्व बाहर आ जाते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इसका सेवन कैसे किया जाए, तो आपको बता दें कि भुट्टे के बालों को सबसे पहले आपको सुखा लेना है और फिर महीने में दो बार इसे पानी में उबालकर पीना है। अब इससे होगा ये कि आपकी यूरिन की मात्रा बढ़ने लगेगी और किडनी साफ होगी। साथ ही साथ इससे पथरी में आपको राहत मिलेगी। अगर आपको पथरी की समस्या है तो भुट्टे के बालों की चाय पीने से किडनी में जमा टॉक्सिन्स और नाइट्रेट बाहर निकल जाता है। साथ ही फ्यूचर में पथरी होने का खतरा भी कम हो जाता है। इसके अलावा corn silk में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो यूरिन इन्फेक्शन को कम करता है, जिससे कि हमारी किडनी स्वस्थ बनी रहती है। इसके साथ ही corn silk की चाय किडनी की फंक्शनिंग को बेहतर बनाने में भी काफ़ी फायदेमंद है। तो इस प्रकार से आप भुट्टे के बालों की चाय से अपनी किडनी को ठीक रख सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप एक किडनी पेशेंट हैं तो इसके सेवन से पहले एक बार अपने डॉक्टर को कंसल्ट जरूर कर लें। ऐसे ही किडनी से संबंधित वीडियोस के लिए बने रहें हमारे साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।